abu asim azmi से नाराज होकर इंडियन मुस्लिम लीग ने किया प्रेस कॉन्फ्रेंस। आइए हम जानते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस की असली वजह क्या है, अबू आसिम ने ऐसा क्या कहा, जानते हैं इंडियन मुस्लिम लीग के लीडरों से।
आया आज भी ये गारंटी है कि कोई प्रचार न करे तो भी मेजॉरिटी का वोट मुसलमानों का मुलायम सिंह को मिलता है। तो जी नहीं नहीं, मुसलमानों को नहीं, सब समाज, मुसलमानों क्यों करूंगा मैं, हर समाज के लिए, लेकिन उन मुसलमानों को बता रहा हूं जो थोड़ा भटक के कुछ कहते हैं ना कि अपना अपना लीडर पैदा करना चाहिए, तो पाकिस्तान जाए, वहां लीडर पैदा करें अपना। हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम एकता चलेगी, यहाँ हमारा लीडर हिंदू ही रहता है।
अस्सलाम वालेकुम, मैं Mohammad Taufiq Qureshi, Indian Union Muslim Indian Union Muslim League का मुंबई जनरल सेक्रेटरी। अभी हाल ही में जनाब abu asim azmi साहब जो कि महाराष्ट्र और मुंबई के समाजवादी party के अध्यक्ष हैं, उन्होंने एक बयान दिया है जिससे हर समाज के अंदर एक लहर, नाराज़गी की लहर दौड़ी है। और उन्होंने एक बयान दिया है कि अगर मुसलमानों को मुस्लिम लीडर चुनना है तो पाकिस्तान चले जाएं। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, भिवंडी और गोंडी से आप जीत के आए हैं तो आपको मुसलमानों ने जीत के भेजा है, तो क्या आप जिन्होंने आपको जीत के मुसलमानों ने भेजा आप उनको ही पाकिस्तान भेज देंगे? और हिंदुस्तान के संविधान में कोई ऐसा क्लॉज है कि मतलब मुसलमान लीडर हिंदुस्तान में नहीं बन सकता? अबू आसिम साहब को इस बयान से काफ़ी लोग नाराज़ हैं, उलमा कराम भी नाराज़ है, कई लोग नाराज़ हैं, खासकर इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग की पूरी टीम नाराज़ है। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि आपको यह हक किसने दिया है जो आप इस तरह के बयानात दे रहे हैं कि मुसलमानों को अगर अपना लीडर चुनना है तो पाकिस्तान चले जाएं। हिंदुस्तान के अगर संविधान में क्लोज है तो वो इसकी तशरीह करें, बताएं कि ऐसा मतलब हिंदुस्तान के संविधान में क्या कोई लीडर मुसलमान नहीं बन सकता। उनका एक बयान ये भी है, वो कहते हैं कि यूपी में अक्सर मुसलमानी वोटों से समाजवादी party के मुलायम सिंह यादव जीत के आए हैं। आज यूपी के अंदर मस्जिदों और मज़ारों के साथ में मुनहदिम की कार्रवाई चल रही है, उस पर तो कोई टिप्पणी नहीं करते, उस पर तो कोई आवाज़ नहीं उठाते, खाली ये आवाज़ उठाते हैं कि जिनको हिंदुस्तान के अंदर मुस्लिम लीडर चुनना है पाकिस्तान चले जाएं। एक सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि उनका कहना है कि मुस्लिम समाज के लोगों के वोटों से मुलायम सिंह यादव की party यूपी के अंदर राज करती है, तो जब वो अपनी party के एक अजीम लीडर और फाउंडर ऑफ समाजवादी party के आजम खान को नहीं बचा सके, तो वो कल सत्ता में आने के बाद में या जीतने के बाद में मुसलमानों की और उनके बाद इबादत गाहों की रहनुमाई कैसे कर।
के बारे में भी कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि आपकी party इलेक्शन लड़ने की इस वक्त तैयारी कर रही है।
अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी party 115 साल पुरानी party है। हमारी party आज तक किसी भी किस्म के स्कैम में, स्कैंडल में मुलविस नहीं है। जनाब महमूद खान मन्नात वाला इसके सरबराह थे और उन्होंने हमेशा कोशिश की है। सेकुलर पार्टी है, सबको लेके चलने वाली पार्टी है, सबके हक के लिए लड़ने वाली पार्टी है इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग। और इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग abu asim azmi से यही सवाल करना चाहती है कि आप कौन होते हो मुसलमानों को पाकिस्तान भेजने वाले। और मेरी तो, मुझे तो शायद ऐसा लगता है कि आरएसएस, बीजेपी, बजरंग दल की ये सी पार्टी है।
भाषण देने की ज़रूरत क्यों पड़ी उसको?
हाशिम साहब को ऐसा लगता है कि मुसलमान कोई ऐसा लीडर बचा नहीं है जो मुसलमानों की पैरवी करे और वो आगे आए। हाशिम साहब को ये लगता है कि वही एक जो समाजवादी में abu asim साहब ही है, बाकी तो मुसलमानों को कोई वहाँ गिनती नहीं है, कोई लीडर नहीं है। या इनको भी ये डर है कि जैसा दूसरी पार्टियाँ बीजेपी के साथ में चल रही है, हमको भी उन्हीं के साथ गार्ड में चलना है अंडर टेबल, ताकि उनकी सीट बची रहे। और उन पे जिस तरीके से बीजेपी दूसरों पे जो कांग्रेस के हो गए, दीगर आ, party के लोग हो गए जिस पे कोई ना कोई इल्ज़ाम आता है, ये उस सारे चीज़ों से बचने के लिए वो ये नया प्रोपगंडा लाए हैं कि मुसलमानों को पाकिस्तान जाना चाहिए। और अगर इस तरीके से उनका भी सोच ये है तो मेरे ख्याल से उनको अपने पद से इस्तीफ़ा देना चाहिए, क्योंकि उनको भी मुसलमानों ने चुन के लाया है।
अमजद भाई, ये बताइए कि आखिर वो भी तो एक मुस्लिम लीडर है, फिर उन मुस्लिम लीडर होने के बावजूद भी वो फिर ये
देखिए, मुस्लिम लीडर होना अलग बात है, मुस्लिमों की रहनुमाई करना एक अलग बात है। आखिर में लास्ट स्टेज यही होता है, लोग मुसलमानों के नाम पे हर मुस्लिम लीडर वोट तो ज़रूर लेता है, लेकिन वो कोई अगर शेर की खाल पहन ले तो शेर नहीं होता। वैसे ही मुसलमानों का नाम लेने से अगर कोई मुसलमान मुसलमानों का रहबर हो जावे तो मेरे हिसाब से वो मुसलमानों के साथ एक बहुत बड़ा धोखा और छल है।
तो इंडियन मुस्लिम लीग इस सिलसिले में क्या कदम उठाने वाली है?
इंडियन मुस्लिम लीग ये चाहती है कि लोगों से अपील करती है कि भाई देखो, ये इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग ये आपकी party है, ये आपका वो घर है जिसको आप छोड़ के दूसरे के घर में चले गए। अगर आप लोग अपने घर को ना छोड़ते और दूसरे के घरों में ना जाते तो ये second largest party of India होती, लेकिन इसमें हमारे ही लोगों ने यानी हमारी party को धोखा दिया और मुसलमानों को जो डाइवर्ट करने का जो रास्ता चला है लोगों ने, हर party ने मुसलमानों को डाइवर्ट किया है, लेकिन इंडियन मुस्लिम लीग को तोड़ने का काम हर पार्टियों ने कहा है, जोड़ने का काम नहीं करा है। मैं यही लोगों से अपील करता हूँ, ये आपके घर की party, ये आपकी संपत्ति है, इसमें आपके बुजुर्गों ने बलिदान दिया, कुर्बानी दिया है, बहुत से बहुत से उलमा इकराम इसमें शहीद हुए। ये आपकी party, इसमें वापस आप लोग आए ताकि आपका कल बेहतर होए, आपको अपने हक और इंसाफ मिले।
कि एमआईएम party के जो लीडर है असदुद्दीन ओवैसी, वो हमेशा मुस्लिम को लेकर कट्टरवाद की बात करते हैं, तो ये party के बारे में क्या कहना है आपको? क्या सभी को इसमें मौका मिलेगा या सिर्फ मुस्लिम के लिए ही काम करेगी?
जनाब, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि इसका नाम इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग है, लेकिन ये party सिर्फ मुसलमानों की party नहीं है, ये एक्चुअली सारे पिछड़ों की party है। इसके अंदर सिख, दलित, मुस्लिम्स, पारसीज सब सब इन्वॉल्व है इसमें। और हमारा मिशन जो है वो सबको लेके चलना है। हमारी party के अंदर अब आप देखने को जाएंगे तो अभी फिलहाल जो हमारा अभियान चल रहा है, हमारे अभियान के अंदर काफ़ी हिंदू लोग हमसे ज्वाइंट हो रहे हैं, हम काफ़ी हिंदू लोगों को ज्वाइन कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारी मुस्लिम party, this is not at all a Muslim party. ये party जो है ये सेकुलर काम करने के लिए बनी है और इंशाल्लाह सेकुलर काम ही करेगी। और हमारा पूरा डाइवर्ट जो डाइवर्जन जो है हमारा है best of education, best of facility, civic amenities जो भी है, कि सिविक एमिनिटीज जो भी है, जैसे ये गटर, नाले, रोड, ये सब जो है इसको ध्यान में रख के हम ये काम को शुरू कर रहे हैं।
ओके, धन्यवाद।
और इंशाल्लाह हम कामयाब होंगे।
जाफर भाई, ये बताइए कि आखिर ये party इतना, ये मतलब इतना सेकुलर होने के बावजूद भी ये आखिर ये party जो है एकदम बिल्कुल ठंडे बस्ते में पहुंच गई है, आखिर वजह क्या है?
नहीं नहीं, ये ठंडे बस्ते में पहुंची नहीं है, ये गलत फहमी है। एक्चुअली क्या था कि अब तक जो है लोग इनिशिएटिव नहीं ले रहे थे, कि लोग इनिशिएटिव नहीं ले रहे थे, लेकिन अब लोग जो है इनिशिएटिव ले रहे हैं, वो इसकी तरफ बढ़ रहे हैं। लोगों को ये पता है कि भाई ये जो party है, this is the secular party, और इंशाल्लाह हमको इससे, इस party से कुछ ना कुछ बेनिफिट होगा, चाहे वो एजुकेशन का मामला हो, चाहे सिविक का मामला हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर का मामला हो, इनको ज़रूर बेनिफिट होगा।